अच्छा तुम ये सब छोड़ो तुम अपनी पहली प्रेस स्टेट्मेंट के लिए एज दा न्यू चेर पर्सन अफ महाजिन गृप तयार वजाओ काश के आज प्रेम जिन्दा होता उसे तुम पे कर होता पिटा आज में एक भी दाव आजो बटाम तावजी एक मिनुट दादा पाफू, आपने मुझ से कहाता कि आप, हमेशा मेरी धाल बन कर मेरे साथ खड़े रहेंगे, आज मुझे आपकी बहुत सादा जरूरत है, तुम क्या चाहती हो बेटा, मैं तुम्हारी बली चड़ने दू, नहीं दादा पाफू, मैं आपसे बसे इतना कहूंगे, कि अगर आपको प्रीमराज महाजन पर भरोसा था, तो फिर अपनी युवी, युविका प्रीमराज महाजन पर भी अपना भरोसा बनाए रखे, प्लीज, अपना युविका, आपसा बेट कर रहे है, अब, आप, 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 चलो, नाथ बाभू, कि अगरे है, अगरे है, महाजन परचै वो, वेल, मेरी बहन इदिका महाजन आज से महाजन रुप की नई चेह परसन है सो इसी पल से सारे फैसले वही लेंगे सर ये लोग तो सच में बढ़के हुए है सब लोगों के हाथों में पत्थर है यह है आपका पहला चेक हमें आपका स्कार्ट अप्लान बहुत पसंद आया और हमें उमीद है कि आप हमारे भरोसे और हमारे पैसे दोनों का सही इस्तेमाल करेंगे थैंकी सर्थ थैंक्यू जी हाँ यह सबसे बड़ी कबर है कि मिस्जुई का महाजन यानि प्रेम राज महाजन की बेटी ने महाजन ग्रूप की चैर्मेंशिप को स्विकार कर लिया है यूवी का महाजन ने हा कर दी? क्यों में ऐसा नहीं लगा जैसे पुरे बिस्नेस और वर्ल्ड में तहल का मच गया बस मेरी बच्ची का तमाशा नमाच जाए बाजन ग्रूप की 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 बाजन इस स्टेट्मेंट देने जा रही है युविका जी, आपने जो निर्णे लिया है ये निर्णे एक इतना हित्कर है इन करमचारियों के लिए हमसे जो हमारा हाग चीनेगा वो मिटी में मिल जाएगा वहाजन्स को है ऐशोवारा हमसे कला सकती थले में चीनेट यी लड़की क्या कर लेगी अमें यहां से नहीं सकते हैं क्या कर रहे हैं आप लोग प्लीज बंद कीजिए इतमाशा आप लोग मुझे सुने बगेर चिला क्यो रहे हैं एक मां की हाई लगे की जोंगर घरी नहीं रहने वाला इक अच्छ से मि उसके हम राध हुद पिता की क्या करेंगे नोटिस आई हुए है पूरी खालों नहीं क्रने के लिए अरे आप करीसे हु़ और लोगों को देंग एक इसनि-पन्द कराथी है लाइन कारती है इन बरूर की लगाई में ना चोटे नोगों की जान जा रही है उन्हें, इनके महाजनों ना कभी बला नहीं होगा, इनके सुच्च नास होगा हां मैं एक लड़की हूँ हां मुझे कोई तजूर्बा नहीं है और मेरी काबलियत का फैसला आप लोग करेंगे लेकिन अगर मैंने महाजन ग्रूप आफ कंपनी की चैमेंशिप को हां किया है तो मुझे एक मौका देना आप लोगों का भी फर्ज है मैं प्रेम और भूमी महाजन की बेटी हूँ उनका तजूर्बा मेरा तजूर्बा है मेरे पापा ने इस कंपनी को कामियाभी तक पहुचाने के लिए बहुत कुछ किया है उसके बाद एक शड़िंत्र में उन्हें फसा कर यहां से निकाल दे गया तब मेरी माँ ने मेरे पापा को संभाला मुझे संभाला चांतियों की कंपनी चलाना बहुत मुश्किल होता होगा और आप लोगों को लग रहा होगा कि यह एक लड़की कंपनी कैसे चलाएगी है न तेकिन क्या आप लोगों ने कभी भी एक मा को एक औरत को ग्रस्ती चलाते हुए देखा है कभी पूछा है उससे कि इतनी कठिनाईयों में अपने परिवार वालों के चेहरों पर मुस्कान बनाई रखना कितना मुश्किल होता है अभावों में अपनों को पालना किसी भी कंपनी या ग्रूप ऑफ कंपनीस को चलाने से कई बड़ा कई मुश्किल काम है और मैंने अपनी मा को वो सब कुछ करते हुए देखा है उनसे सीखा है मैं आप सब लोगों को एक बात बताना चाहूंगे कि अगर मैं आज अब सब लोगों के सामने खड़ी हूँ न तो वो सिर्फ और सिर्फ अपनी मा के वज़े से मेरी माने मुझे सिर्फ एक बात कही थी आज कि मैं जो भी फैसला लूँगी अपने आप को एक मा की जगह पर रख कर लूँ क्योंकि मा से बहतर ये जिम्मधारी और कोई नहीं निभा सकता कभी नहीं निभा सकता जानते हैं क्यों क्योंकि एक औरत एक लड़की एंपथाइज करती है यानि की सहानुभूती रखती है औरों के लिए एमोशनल होती है और शायद इसी लिए वो अपने फैसले के लिए कभी भी कमपनीस के नंबर से आगे दूसरों के दर्ब को रखती है महाजन डूके स्थापना मेरे दादा जी ने की थी और मेरे दादा बाबू ने उस कमपनी को आगे भड़ाया उसे अभी तक संभाल के रखा मेरे दादा बाबू भानू प्रताप महाजन ने मुझे आज सिर्फ एक बात करी सिर्फ एक चीज मुझे समझाई कि ये महाजन ग्रूप सिर्फ महाजन परिवार का नहीं है बल्कि यहां काम कर रहे एक लाख बीस हजार इंप्लॉईस का है उनके परिवारों का है मुझे प्लीज माफ कर दीजेगा अगर मैं आज बोलते बोलते थोड़ा बावुको हो जाओं क्योंकि आज आप मुझे बहुत सा प्यार मिला प्यार मिला है अपनों का और यही भरोसा और प्यार की उमीद मैं आप लोगों से भी करती है तेकि मैं चैर परसिन बनके वही सोच आगे बढ़ाना चाहती हूँ जो मेरे दादा जी की थी मेरे दादा बाबू की थी मेरे पापा की थी और जब वो इतने विशाल परिवार को तोड़ ना सके तो फिर मैं कैसे कर सकती हूँ मेरे ताओ जी ने और मेरे बोर्ड मेंबर्स ने मुझे ये भरोसा दिलाया है कि मैं आज जो भी फैसला लूँगी या आगे जो भी फैसला लूँगी वो हर एक फैसले में मेरे साथ कड़े हूँगे अपने दादा बाबू के आशिरवाद से मैं अपना पहला फैसला आज दे न्यू चेल परसन आफ महाजन ग्रुप आप सब लोगों के सामने रखना चाती है महाजन ग्रुप की कोई भी कमपनी बंद नहीं होगी आप लोगों में से इसी की भी नौकरी कहीं नहीं जाएगी आप लोगों को जो भी नोटिसेज भेजे गए नहीं मैं उन नोटिसेज को अभी के अभी कैंसिल करते हूं आप लोगों में से किसी को भी अपना घर छोड़ने की कोई जरूरत नहीं है और कॉलोनी की बिजली तुरंट बहाल कर दी जाएगी कॉलोनी की डिस्पेंसरी, स्कूल सब फिर से शुरू हो जाएगे आप अँखेंगें से कुल्च को लोग हमारा परिवार हैं और जब तक परिवार का हर एक सद्धित खुछ नहीं होता तब तक परिवार की खुष्या पोई माईनी नहीं रखती ऐसा मेरी माने मुझे सिखाय है यूका प्रेभ महाजा जिन्दावाद युकामाजर जिन्दावाइब जिन्दावाइब युकामाजर जिन्दावाइब ब्लड़ी है यह क्या कह रही है यह कैसे ले सकती है फैसला हाँ स्टूपिड कुर्सी के बैटके नस फट्टीचर का देमाग फिरसगया है बुलकुल सही फैसला दिया यह विकमा आप जानते हैं न? आप इन्हें कुर नहीं जानता सर मैं जब इनकी बहादरी, इनकी हिम्मत क्या कमाल की सोचने इनकी मानना थो पड़ेगा इनका खैसला तो सही है कंपनी को नए खून की जनुरत है लेकिए यह समाल पाएंगी महाजंग गूप अंदर से बरवाद हो चुका है ना आपके पस पैसे हैं ना आप बोरो कर सकते हैं तो कंपनी बंद नहीं करेंगे कुछ एमपलोईस निकालेंगे नहीं तो क्या करेंगे? यूविका ने अगर फैसला लिया है तो सोच समझ करी दिया होगा धनराज यह क्या बोल रही है यूविका? उसे रोको इतना पैसा आएगा कहां से? यह क्या प्रॉमिस कर रही है? रविका पिता बोर्ड में जो भी फैसला लिया था सोच समझ के लिया था तो ने की जट्टे में उसे अउटन कर दिया उनकी जो ताओ जी क्यों? क्या मैं अपने फैसले खुद में ले सकती हूँ? आपने और बोर्ड मेंबर्स ने मिलकी मुझे ये कंसेंट लेटर दिये कि मैं जो भी फैसला लूंगी उसमें आप लोग मेरे साथ खड़ रहेंगे मिस्टर धन्राज महाजan क्या आप एक सही डिसिशन के इसाथ नहीं है? क्यों यूवीका महाजan ko आपś रोक रहे थे? उनके फैसले में आप उनका साथ क्यों नहीं दे रहे हैं? तक यूवीका पेठा धन्राज पीछैर्टी आप आप उनको शुषाव दे रहे हैं जो कर ले अचा कर लिए पीछे हट जाए आप पीछे हट जाएए यूवी का प्रेम महाजन हमेशा हमारा साप देगी आप लोग प्रीक शांत हो जाएए धंदाज साओ जी मुझे कोई भी फैसला लेने के लिए मना नहीं कर रहे हैं वो बस यह जानना चाहते हैं कि मैंने जो भी फैसला लिया है अप लोगों को प्रॉमिस किया है मैं मैं वो कैसे पूरा कर पाऊंगे यह बहुत बड़ा फैसला है और उन्हें हग है इस बारे में जानने का और मैं आप सब लोगों को एक बात और बता दू कि जब तक यहां पे हर एक इंसान एक मा के नजर से इन हालातों को नहीं दिखेगा ना तब तक वो नहीं समझेगा कि मैंने किस आधार पर अपना फैसला लिया है stupid girl जैसे कभी एक घर में पैसो की तंगी होती है उसी तरीके से आज महाजन ग्रूप में पैसो की तंगी चल रही है महाजन ग्रूप जो आप लोगों का घर है एक तरीके से लेकिन ऐसे बुरे वक्त में मा अपने घर के सद्दस्यों को घर से बहार में निकाल देती बल्कि वो यह सोचती है कि मैं कहां अपने खर्चे उपर नीचे कर सकती हूं वो यह सोचती है कि मैं कहां अपना खर्चा कम कर सकती हूं उसी तरीके से, देखिए, हम भी कोई ऐसा फैसला लेंगे, कोई ऐसा रास्ता निकालेंगे, जिससे हम इस तंगी से बहार आ सकें. ममी, ख्याब के लिए, थैंक यू सो मुच, अगर मैं आज अपनी जिंदेगी का इतना बड़ा फैसला ले पाई हूं तो, उस सिर्फ आपकी वज़े से. ताउची, क्या आप कभी लेबर कॉलिनी गए हैं, शायद तब गए होंगे जब उसकी नीव रखी गई थी, उसके बाद कभी नहीं. मैं कल रात को गही थी, और वहां मैंने लोगों की हिम्मत को तूटते वे देखा, लोगों के होसलों को विखरते वे देखा, एक नहीं, ऐसी कई माओं को देखा, जो अपने परिवार को समेटे खड़ी हुई थी, हदाश थी, गुस्से में थी, अंदर से टूटी हुई थी, लेकिन फिर भी जिन्दगी से लड़ने को तयार, वो भी सिर्फ और सिर्फ अपने परिवार के लिए। और माओं की ऐसी हाय से कभी कोई कंपनी आगे नहीं बढ़ सकती, और महाजन गूप आफ कंपनी तो कभी भी नहीं, क्योंकि ये कंपनी आप लोगों के खून पसीने से बनी है, और आप के लिए ही बनाई गई है, ये तो वही दिदी है, जो रात का हमारी कॉलनी में आई थ दिदी, दिदी, अब प्लीज सबसे पहले बच्चे को डिस्पेंसरी लेके जाएं, सब रहे बुखार से वो, प्लीज, ये तो वही मेड़े मैं ना, जो अपने मुन्ना को रात को लेकर के आई थी, जो इसके लिए बहुत परेशान थी, दिदी को मैने टौफी दी थी, देखा ममा, अब दी की काबिलियत पर शक कर रही थी ना, एब बेटा, मैं युविका की काबिलियत पर कमेशा ने कर साथी, मैं बस उसकी सुरक्षा चाहती थी हमेशा, लेकिन मुचे नहीं पता थी, मेरी युविका इतनी पड़ी हो गई है, अब, अब, युविकाची को कोई नहीं हरा सकता है, युविकाची को खा मुण दे राग। झाल